Poco F4 5G अभी ग्लोबली लॉन्च हुआ, इंडिया में ये कुछ 27 जून से I think मिलना स्टार्ट हो जाएगा। अब देखो ये फोन 30,000 के नीचे आता है और 30,000 के नीचे ये स्मार्टफोन जो स्पेक ऑफर करता है वो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। अब प्रॉब्लम ये नहीं है 30,000 के नीचे अच्छे स्पेक दे रहा है तो प्रॉब्लम किसको हो सकती है। प्रॉब्लम ये है कि इसी के जैसा अगर एक और स्मार्टफोन हो जो कि सेम प्राइस में अच्छे स्पेक ऑफर कर रहा हो तो वहां पर हो जाता है कंफ्यूजन क्रिएट। यहाँ पर हम बात करें iQOO neo 6 smartphone की, जो कि इससे पहले लॉन्च हुआ था और दोनों के स्पेक लगभग सेम है और दोनों 30,000 के नीचे आते हैं, तो वहां पर कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है कि भाई दोनों में से किस स्मार्टफोन को खरीदना चाहिए। तो इस वीडियो में हम इसी कंफ्यूजन के ऊपर बात करेंगे, मतलब कंफ्यूजन दूर करने की कोशिश करेंगे और दोनों का एक कंपैरिजन करेंगे। अब देखो मुंह दिखाई सबसे ज्यादा जरूरी होती है, तो यहाँ पर हम मुंह दिखाई से शुरू करेंगे, मतलब थोबड़े से शुरू करेंगे। दोनों फोन के डिस्प्ले की बात करते हैं तो देखो दोनों फोन के डिस्प्ले में काफी ज्यादा सिमिलैरिटीज है, उनके ऊपर बात करते हैं। जैसे कि दोनों फोन में 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, 360 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट, 1300 nits की पीक ब्राइटनेस, गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन और यहाँ पर आपको HDR10+ का सपोर्ट मिलता है। तो ये कुछ दोनों फोन के डिस्प्ले में सिमिलैरिटीज है। अब ऐसा नहीं कि सारी चीजें दोनों फोन में सेम है, यहाँ पर डिस्प्ले में हमें चेंजेस भी देखने को मिलते हैं। जैसे कि poco F4 5G में आपको 6.67 इंचेस का एक डिस्प्ले मिलता है, वहीं पर iQOO neo 6 में आपको 6.62 इंचेस का डिस्प्ले मिलता है। तो poco F4 5G का डिस्प्ले थोड़ा सा बड़ा है, लेकिन ये इतना बड़ा भी डिफरेंस नहीं है, लेकिन हाँ थोड़ा सा बड़ा आता है। वहीं पर हमें poco F4 5G में डॉल्बी विजन का सपोर्ट मिलता है और दूसरी तरफ हमें iQOO neo 6 में 1200 हर्ट्ज का इंस्टेंट टच सैम्पलिंग रेट मिलता है, जो कि गेमर्स के लिए ज्यादा फायदेमंद है। तो ये कुछ यहाँ पर हमें डिफरेंस देखने को मिलते हैं। इसके बाद बात करें हम परफॉर्मेंस की, तो दोनों फोन में सेम परफॉर्मेंस मिलता है। स्नैपड्रैगन का 870 प्रोसेसर है जो कि एक 7 nm का प्रोसेसर है। साथ में LPDDR5 RAM, UFS 3.1 की फास्ट स्टोरेज दोनों फोन में मिल जाती है और दोनों फोन में अप टू 12 GB plus 256 GB का वेरिएंट आता है। तो यहाँ पर परफॉर्मेंस पार्ट की बात करें तो देखो दोनों लगभग सेम है, बस यहाँ पर हीटिंग का एक टेंशन हो सकता है। इसके बाद बात करें बैटरी चार्जिंग की, तो यहाँ पर हमें iQOO neo 6 में 4700 mAh की बैटरी मिलती है और 80 वॉट का चार्जर मिलता है। वहीं पर poco F4 5G में आपको 4500 mAh की बैटरी मिलती है और 67 वॉट का चार्जर मिलता है। तो आपको पता चल ही गया होगा कि दोनों में से सबसे बेस्ट कौन है बैकअप और चार्जिंग में। अब यहाँ पर iQOO neo 6 आगे निकल कर जाता है क्योंकि वहां पर आपको थोड़ा ज्यादा बैकअप मिलता है और अच्छी चार्जिंग स्पीड मिलती है और साथ में आपको iQOO neo 6 में कैस्केड कूलिंग टेक्नोलॉजी मिलती है जो कि एक फ्लैगशिप फोन में यूज की जाती है। और वहीं पर poco F4 5G में आपको लिक्विड कूलिंग टेक्नोलॉजी 2.0 देखने को मिलती है। तो हीटिंग के मामले में भी iQOO neo 6 थोड़ा सा आगे निकल कर जाता है। फिर बात करते हैं कैमरा की, तो देखो दोनों फोन के जो रियर कैमरा सेटअप है ना वो लगभग सेम है। जैसे कि 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस। बस poco F4 5G में आपको टेली मैक्रो लेंस मिलता है। तो दोनों फोन में रियर में हमें ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलता है। 20 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा हमें poco F4 5G में मिलता है और 16 मेगापिक्सल का आपको सेल्फी कैमरा मिल जाता है iQOO neo 6 में। और दोनों फोन में आपको OIS मिल जाता है, तो ये भी काफी बढ़िया बात है। अब यहाँ पर वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो दोनों फोन से आप 4K 60 FPS में शूट कर सकते हो, बैक कैमरा से, फ्रंट कैमरा से 1080p 30 FPS में शूट कर सकते हो। अब यहाँ पर ऑन पेपर दोनों फोन के कैमरास तो काफी बढ़िया लग रहे हैं, लेकिन मैं यहाँ पर आपसे ये कहना चाहूंगा कि अगर आप कैमरा के लिए दोनों में से किसी एक को कंसिडर करना चाहते हो तो आप इनके डीप कैमरा टेस्ट वगैरह देख लेना, कैमरा रिव्यूज वीडियो देख लेना, उसके बाद ही डिसाइड करना। मैंने इनके कुछ कैमरा रिव्यूज वगैरह देखे तो वहां पर मुझे पोको F4 ज्यादा बेटर लगा। अब बढ़ते OS की तरफ। देखो दोनों फोन में Android 12 आपको आउट ऑफ the box मिलता है। दोनों फोन उनके लेटेस्ट UI के साथ आते हैं, जैसे कि पोको F4 5G आता है MIUI 13 के साथ और आपको iQOO neo 6 मिल जाता है उनके FunTouch OS 12 के साथ। तो यहाँ पर दोनों सिमिलर है। और फिर बात करें 5G की तो देखो poco F4 5G यहाँ पर बेटर निकल कर आता है, आपको 10 5G के बैंड्स मिलते हैं और iQOO neo 6 में आपको 4 ही मिलते हैं। तो 5G के लिए poco F4 5G ज्यादा बेटर है। इसके बाद poco F4 5G में आपको ड्यूअल स्पीकर मिल जाते हैं, ड्यूअल स्टीरियो स्पीकर, साथ में डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट है। वहीं पर iQOO neo 6 आपको सिंगल स्टीरियो स्पीकर के साथ मिलता है, ना डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट है वहां पर। तो यहाँ पर आपको poco F4 5G ज्यादा बेटर मिलता है। फिर साथ में दोनों में आपको NFC मिलता है, दोनों में आपको 3.5 mm का जैक नहीं मिलता। और पोको जैसे कि Redmi और Xiaomi का एक फैमिली मेंबर है तो यहाँ पर आपको IR blaster मिल जाता है। iQOO neo 6 में आपको IR blaster नहीं मिलता। तो ये कुछ इनके ओवरऑल स्पेक की बात हो गई। तो यहाँ पर स्पेक में दोनों स्मार्टफोन ऐसे मतलब टक्कर का कंपटीशन था, दोनों में से एक को पिक करना काफी मुश्किल था। लेकिन हाँ, यहाँ पर iQOO neo 6 कुछ मामलों में आगे था और कुछ मामलों में poco F4 5G भी आगे था। अब बात करते हैं लास्ट में प्राइस की, तो हम कंक्लूजन की तरफ पहुंच सकते हैं। अब यहाँ पर iQOO neo 6 की प्राइस की बात करें तो 8GB plus 128GB variant की कीमत है 30,000 रुपए और ये 8GB 128GB से स्टार्ट होता है, यहाँ पर 6GB variant नहीं है। और वहीं पर बात करें हम poco F4 5G की तो वहां पर आपको 6GB plus 128GB variant मिलता है जिसकी कीमत है 28,000 रुपीज। लेकिन अभी अगर आप SBI का कार्ड लगाते हो तो 3,000 रुपए का आपको ऑफ मिल रहा है। प्रीपेड का आपको 1,000 रुपए और ऑफ मिल जाएगा। अगर आप किसी पुराने फोन को एक्सचेंज करते हो तो वहां पर भी आपको 3,000 रुपए और एक्स्ट्रा ऑफ मिल जाएंगे। तो इस तरह से सब कुछ मिला के इसकी प्राइस बनती है 21,000 रुपीज। साथ में आपका फोन जो एक्सचेंज हो गया उसकी प्राइस भी आप ऐड कर देना, उतना आपको पे करना पड़ेगा। लेकिन अगर आपके पास एक्सचेंज करने के लिए कोई फोन नहीं भी है तब भी आपको ये फोन 24,000 रुपीज का मिल रहा है। और साथ में पोको ने आपको कुछ ऑफर्स भी दिए, जैसे कि 2 साल का यूट्यूब प्रीमियम सब्सक्रिप्शन मिल रहा है आपको, 1 साल का डिज्नी प्लस हॉटस्टार का सब्सक्रिप्शन मिलेगा, लेकिन इसको आपको पहले दिन खरीदना पड़ेगा, सेल के पहले दिन। और यहाँ पर आपको 2 साल की वारंटी मिल रही है। ये सबसे बढ़िया बात है कि आपको 2 साल की वारंटी दे रही है कंपनी, तो कस्टमर्स के लिए ये काफी बढ़िया बात है। अब लास्ट में बात करें कि दोनों में से किस फोन को आपको खरीदना चाहिए। अभी के टाइम पे अगर खरीदना है तो पोको F4 5G ज्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि वहां पर SBI का कार्ड का जुगाड़ हो गया ना तो ये 24,000 का आपको मिल रहा है, जो कि iQOO neo 6 से 6,000 रुपए सस्ता मिल रहा है। तो ये डील मुझे ज्यादा फायदे की लगी, तो पोको F4 5G अभी के टाइम पे खरीदना ज्यादा बेटर रहेगा। तो यही था वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। हम मिलेंगे नेक्स्ट वाले वीडियो में।